नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम lalbabu kumar है। मैं अपने यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज का वीडियो में जो मैं बताने वाला हूं दोस्तों, वो ticket cancel करने के बारे में है दोस्तों वीडियो। और ixigo के द्वारा कैसे अपनी टिकट के कैंसिल करेंगे आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। और दोस्तों साथ में ये भी बताऊंगा कि आपका ticket cancel क्यों नहीं होता है जब आप करते हैं, उसका क्या रीज़न है। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। देख रहे हैं दोस्तों, जब इस ऐप को खोलेंगे तो दोस्तों ऐसा फ्रेंड आता है। मैं पीछे जाकर मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए ये मेरा ixigo का बैक ऐप है, तो मैं इस पर ओके करता हूँ तो देखिए ऐसा फ्रेंड आता है दोस्तों। और उसके बाद आपको ticket cancel करना है तो उसके लिए क्या करना पड़ता है, पीएनआर जो स्टेटस लिख रखा है इसमें जाना है। अब यहाँ पे इस, इसमें आएंगे तो जितना भी आपने टिकट बुक कर रखा है देखिए सब दिखा देगा, कौन सी वेटिंग में, कौन सा कंफर्म हो गया है, कौन सी आरसी में है। और जो टिकट आप कैंसिल करना चाहते हैं उस टिकट को खोजना है। और देख लीजिए, मान लीजिए मुझे फर्स्ट टिकट को कैंसिल करना है तो मैं इस पर ओके करूँगा। ओके करने के बाद दोस्तों हम नीचे आएंगे। नीचे आने के बाद देखिए दोस्तों टिकट रद्द करें ये लिखा हुआ है रेड रेड कलर में, तो हमें क्या करना है, इस पर ओके करना है। दोस्तों जैसे ही हम ओके करेंगे वैसे ही हमारा टिकट क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। देखिए दोस्तों इस टिकट को मेरे को कैंसिल नहीं करना है, पर आप इस पर ओके करेंगे तो आपका ticket cancel हो जाएगा। और दोस्तों रही बात कि आपका ticket cancel क्यों नहीं होता है, तो उसका रीज़न क्या है दोस्तों। मान लीजिए आपने आरसीटी का बैक साइड से आपने टिकट बुक कर रहा है और आपने ixigo के द्वारा आप ticket cancel करने के सोच रहे हैं तो आपका ticket cancel नहीं होगा। जिस ऐप से आपने टिकट बुक किया है उसी ऐप से आपका ticket cancel होता है। और दूसरी बात दोस्तों, अब मान लीजिए आपका टिकट किसी और ने बुक किया है और आप सोच रहे हैं कि मैं दूसरे आईडी से टिकट को कैंसिल कर दूं तो भी नहीं होगा। जिसने भी बुक किया है, जिसके द्वारा आपने बुक करवाया है, वही इस टिकट को कैंसिल कर सकता है। किसी और के आईडी से टिकट को बुक कर रखा है और अपने आईडी से कैंसिल कर रहे हैं तो नहीं हो पाएगा। और जो पेमेंट करता है तो जिस अकाउंट से पैसे कटा है, जिस ऐप के द्वारा आपने पे किया है, मान लीजिए अगर फ़ोन पे से पे किया है तो फ़ोन पे के द्वारा ही आपके अकाउंट में जाएगा। और मान लीजिए आपने एटीएम से बुक किया है टिकट को तो एटीएम के द्वारा क्या करेगा, आपके अकाउंट में जाएगा। और मान लीजिए आपने ticket cancel किया तो कितने दिन में आपके बैंक में पैसे वापस जाएगा, तो उसके बारे में भी मैं बता देता हूँ। देखिए दोस्तों, रेलवे के मुताबिक अगर आपने किसी फ़ोन पे से या पेटीएम से अगर आपने बुक किया है तो आपको सात दिन या चार पाँच दिन में, कभी दो दिन में भी वापस कर देता है, परंतु कम से कम सात दिन लग जाता है टिकट के पैसे वापस करने में उसको।
लेकिन मैं जहाँ तक मेरा पैसा वापस आता है, जहाँ तक मेरे को मालूम है, दो या तीन दिन में पैसे आ जाता है वापस। अब मान लीजिए अगर आपने एटीएम कार्ड से बुक किया है train का टिकट तो उसमें सात से नौ दिन लगता है, कभी-कभी दस बारह बारह दिन भी लग जाता है, ठीक है। अगर आपकी बारह दिन हो गया और बारह दिन में आपका पैसा वापस नहीं आया है तो आप कस्टमर केयर के पास क्या करें, फ़ोन कर कर अपनी शिकायत जो है उसको आप बताएं। मैं कस्टमर केयर का नंबर आपको बता दूंगा, उस पर फ़ोन कर सकते हैं। और मान लीजिए आपने ixigo के द्वारा आपने टिकट बुक किया है या किसी ऐप के द्वारा आप कस्टमर केयर से बात करते हैं और वो कहता है कि मेल करो, तो देखिए दोस्तों आपको क्या करना है, आप इस पे क्या कर सकते हैं, इस ईमेल आईडी पर उसको कंप्लेन कर सकते हैं। और आप हिंदी इंग्लिश में जो भी लिखिए, मेरा नहीं पैसा आया था तो मैंने कंप्लेंट किया तो मेरे दूसरे दिन फिर पैसे वापस आ गया। और पर यहाँ पर ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर लिखा है कि सात दिन लग सकता है, लेकिन मेरे ऑलरेडी छः सात दिन हो गया था तो मैंने कंप्लेन किया था तो बोल रहा था आ जाएगा सात छः से सात दिन में, तो मेरा दो दिन में कंप्लेन करने के बाद मेरा पैसा अब वापस आ गया था।